हेलो दोस्तों, welcome to Sleepy Classes. आज आपके Prelims Special में हम बात करेंगे कि किस तरह से हम शॉर्ट नोट्स बना सकते हैं जो कि आपकी तैयारी को कंसाइजली, इफेक्टिवली आगे पुश कर सकते हैं और आपको हौसला दे सकते हैं कि आपने अगर किसी टॉपिक को रिवाइज़ करना है वो आप पाँच मिनट के अंदर कर पाएँ। जो बच्चे इस बार Prelims दे रहे हैं तो अभी से वो इस चीज़ को कॉपी कर सकते हैं, इसको लागू कर सकते हैं। जो बच्चे अगली बार देंगे, जो अभी तैयारी ही कर रहे हैं, तो वो भी इस चीज़ से सीख सकते हैं कि किस तरह से इफेक्टिव नोट्स आपको रिवीजन टाइम के ऊपर बहुत ही ज़्यादा हेल्प करेंगे, क्योंकि पेपर के पहले आप इतने बड़े-बड़े जो आपके नोट्स हैं, जो इतने हम रजिस्टर्स भर देते हैं, उसको हम इफेक्टिवली रिवाइज नहीं कर सकते। साइकोलॉजिकली भी ये आपको बहुत आगे लेके जाएगा, क्योंकि अगर मान लीजिए किसी बच्चे के पास पाँच रजिस्टर्स हैं और, और उसके मुकाबले मान लीजिए उस पाँच रजिस्टर से किसी बच्चे ने इफेक्टिव नोट्स बनाए हुए हैं जो चालीस या पचास पेजों में है, वो बच्चा बहुत आगे जाएगा क्योंकि वो उस चालीस पचास पेजों को मल्टीपल टाइम रिवाइज कर सकता है। ये जो मैं बात कर रहा हूँ कि ये कंसाइज नोट या फिर क्रिस्प नोट्स, ये तभी काम करते हैं जब आपने किसी भी चीज़ की रिवीजन दो या तीन बार की हो। ये नहीं हो सकता कि आप पहली बार के बाद ही शॉर्ट नोट्स बनाने लग जाएं, क्योंकि आपको समझ में ही नहीं आएगा कि आपने जो हेडिंग्स लिखे हैं या फिर पॉइंटर्स लिखे हैं, उन पॉइंटर्स के पीछे की कहानी आपके जहन में होनी चाहिए, तभी उस शॉर्ट नोट्स का फ़ायदा है। शॉर्ट नोट्स बेसिकली इस चीज़ के लिए ही है कि आपने पेपर के जस्ट पहले वो हेडिंग पढ़ लिया, वो पॉइंट पढ़ लिया और आपको पूरी कहानी याद आ गई। इस पूरे इस चीज़ को रिवाइव डिस्कस करने से पहले मैं आपके लिए एक चीज़ शेयर करना चाहता हूँ कि अभी से हमारे जितने भी Prelims के कोर्सेज हैं उसके ऊपर फिफ्टी परसेंट ऑफ है। तो इन केस आप इस बार Prelims दे रहे हैं, आप तैयारी के अंदर हैं, तो जो भी आप Prelims कोर्स लेना चाहते हैं you can buy it for a discount of fifty percent, चाहे वो टेस्ट सीरीज़ हो, Prelims Crash Course हो, करंट अफेयर्स का कोर्स आप ले सकते हैं। सो अपने हिसाब से आप देख सकते हैं। उसके अलावा कल जो पिछला संडे था उसमें P Y Q marathon session किया गया था मेरे द्वारा हिस्ट्री का। इसमें हमने जितने भी दो हज़ार पंद्रह से लेकर दो हज़ार बीस तक के जितने भी पी वाई क्यूज़ थे उसको डिस्कस किया था इन डिटेल। सिर्फ पी वाई क्यूज़ के डिस्कशन नहीं थी, बेसिकली वो मैराथन सेशन इसलिए था कि मान लीजिए कोई डिफ़िकल्ट क्वेश्चन है तो हम किस तरह से स्ट्रेटजी रखेंगे, हमारा थॉट प्रोसेस क्या होना चाहिए किसी भी क्वेश्चन को लेके, किस तरह से हम एलिमिनेशन टेक्निक्स या फिर बिना प्रेशर में आए हुए किस तरह से बाकी बच्चों से ज़्यादा एक्सेल कर सकते हैं। तो प्लीज़ उसको देखिए, चार घंटे के आसपास का वो सेशन है, आपको कोई भी फालतू बात नहीं लगेगी, just to the point practical बातें मिलेंगी आपको कि किस तरह से हमारे को अपने पेपर को अटैम्प्ट करना चाहिए और किस तरह से हम Prelims की कट ऑफ को बहुत आसानी से क्लियर कर सकते हैं। उसके अंदर आपको पूरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस पूरे सेशन की पीडीएफ सोल्यूशन लिंक भी मिल जाएगा, उसको अपने पास डाउनलोड करके रख लीजिए, उसको मल्टीपल टाइम रिवाइज करिए। उसमें मैंने बताया है कि कैसे पिछले क्वेश्चंस के को बिल्डअप करके अगली बार नए क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो अगर आप उसको देखेंगे तो आपको काफ़ी ज़्यादा आइडिया लग जाएगा। और यही सेम मैराथन सेशन हमारे हर हफ्ते हुआ करेंगे। जैसे इस हफ्ते ज्योग्राफी का, इस संडे को ज्योग्राफी का आपका मैराथन सेशन होगा, then उसके बाद एनवायरनमेंट का होगा, तो हर संडे को आपके मैराथन, मैराथन सेशंस आपको देखने को मिलेंगे। तो आइए अब बात करते हैं।
इस Vijayanagara Empire के बारे में। तो ये जो मैं शॉर्ट नोट्स आपको दिखा रहा हूँ ये Vijayanagara Empire के बारे में है। ये एक पेज है और दूसरा पेज है ये। सिर्फ दो पेजेस में हमने Vijayanagara Empire को शॉर्ट में, क्रिस्प में कवर करने की कोशिश की है, ताकि पेपर के पहले जब आपके माइंड में आए कि हाँ विजयनगर रिवाइज करना है तो ये सिर्फ दो पेजेस आप देखेंगे, उसके अलावा कुछ भी नहीं। तो आइए देखते हैं किस तरह से बनाया गया है। सबसे पहले ऊपर हमने हेडिंग दे दी Vijayanagara Empire। जब हम शॉर्ट नोट्स को बना रहे हैं तो हमारे मन में अगला पॉइंट क्या आएगा कि ये कब बना था और किसके द्वारा बनाया गया था। Founder Harihara and Bukka in the year 1336 और इनका कैपिटल था हम्पी। एक ही लाइन में हमने कर दिया। आगे हमने लिखा कि ये पहले फ्यूडेटरीज थे किसके, दो जगह हमारे को रेफरेंसेस मिलते हैं, या तो ये होयसाला के फ्यूडेटरीज थे या फिर ये काकतीयास के फ्यूडेटरीज थे। तो यहाँ पर हमारी पहली पॉइंट हो गया। और उसके बाद ये कहा जाता है कि ये जो राजा थे हरिहर एंड बुका, ये सोचते थे कि ये जो पूरी टेरिटरी है to the south of Krishna, ये हमारी जो देवी है विरूपाक्षा देवी या फिर पंपा देवी जो लोकल डीटी है, उनके बिहाफ पे हम उनके मैसेंजर की तरह हम यहाँ पर राज कर रहे हैं। तो मैंने यहाँ पर लिख दिया विरूपाक्षा एंड पंपा देवी। अब देखिए इसके पीछे जो मैंने आपको दो या तीन लाइनें बताई कि south of the Krishna, south to the river of Krishna, तो ये आपके माइंड में चीज़ें क्लियर होनी चाहिए। जब आप विरूपाक्षा या पंपा देवी को देखेंगे तो आपके मन में आ जाना चाहिए कि हाँ आपके नोट्स के अंदर ये सारी एक्सप्लेनेशन इस चीज़ की दी गई है। तभी मैं आपको कह रहा हूँ कि जब भी आप शॉर्ट नोट्स बनाएंगे तो वो इतने क्रिस्प और कंसाइज होने चाहिए कि सिर्फ आपको ये शब्द पढ़ते ही आपको पूरी कहानी याद आ जाए। और ये तभी होगा अगर आपने तीन रिवीजन उस चीज़ की की हुई है। तीन रिवीजन से पहले शॉर्ट नोट्स मत बनाना, पूरी चीज़ों को कॉपी पेस्ट करने लग जाएंगे, उसका कोई फ़ायदा नहीं होगा। उसके बाद चार डायनेस्टीज़ हैं इस पूरे विजयनगरा के अंदर, संगम, सुलवा, तुलवा एंड अरिवदु। अब देखिए ये मेरे को पता है क्योंकि मैंने अपने नोट से इस नोट्स को बनाया है कि जो हरिहरे एंड बुका हैं वो संगम डायनेस्टी से हैं, और जो सबसे फेमस रूलर है कृष्ण देवराया वो तुलवा डायनेस्टी से है। ये मैंने यहाँ पर नहीं लिखा क्योंकि ये चीज़ें मेरे को पता है, ये मेरे जहन में है, मैंने तीन बार चीज़ें पढ़ी हैं। तो ऐसे फालतू चीज़ों को जो आपको पहले पता है आप नहीं भूलते, वो आप शॉर्ट नोट्स में, इस कंसाइज नोट्स में नहीं लिखेंगे। यहाँ पर इनके रिलीजन को मेंशन किया गया है शैवाइट या फिर वैष्णवाइट। तो मेरे को पता है कि शैवाइट जो पहली डायनेस्टी थी संगम डायनेस्टी वो शैवाइट थी, बाकी की जो तीन डायनेस्टीज़ हैं वो वैष्णवाइट हैं। तो आप साथ में चीज़ें लिखने लिखते चलते हैं ताकि आप उनको लिंक करते जाएं, आपको समझ आता जाए कि हाँ इस तरह से काम था। पेपर के जस्ट पहले अगर आपने ये चीज़ पढ़ ली तो आपको बहुत आइडिया हो सकता है। देखिए ये जो नोट्स हैं ये मैंने अपने लेवल के हिसाब से बनाए हैं, हो सकता है आप इनको थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा डिटेल में बना लें, पर इस तरह से नोट्स बनाए जाते हैं। मैं आपको ये रास्ता दिखा रहा हूँ। ये हो सकता है कि कुछ बच्चों को चीज़ें मेरे से भी ज़्यादा रटी हुई हों, उनके जहन में हों, तो उनके इनसे भी कंसाइज नोट्स बने। हर बच्चे का लेवल अलग है, पर ये रास्ता है कि इस रास्ते पे चल के आप इस चीज़ को पूरा कर सकते हैं।
अगर हम कृष्णदेवा राय की बात करें तो यहाँ पर लिखा हुआ है नागलपुरम। अब नागलापुरम वो एक टाउनशिप था, एक विजयनगरा जो किंगडम है, जो उसका शहर है विजयनगरा, उसके पास एक टाउनशिप बनाया गया था कृष्णदेवा राय का, कृष्णदेवा राय ने बनाया था अपनी रानी की याद में। तो ये नागलपुरम हो गया। गोपुरम्स एंड कल्याण मंडपास। अब गोपुरम्स और कल्याण मंडपास की बात करें तो इनके आर्ट आर्किटेक्चर के ये मेन पॉइंट्स थे कि जब भी ये अपने टेम्पल्स बनाया करते थे या बड़े बड़े मॉन्यूमेंट्स बनाते थे तो उसमें गोपुरम्स मतलब बड़े बड़े गेटवेज और कल्याण मंडपास होते थे बड़े बड़े हॉल। तो यूपीएससी में क्वेश्चन भी आया था कि विजयनगरा ये जो कल्याण मंडपा है ये किस एम्पायर का एक करेक्टरिस्टिक डेफिनेशन है, तो उसका आंसर था Vijayanagara एम्पायर। यहाँ पर मैंने इस चीज़ को एक्सप्लेन नहीं किया गोपुरम्स को, कल्याण मंडपास को। बेसिकली पर्पस ये है कि इसको देखते मेरे को ध्यान में आ जाए कि जो कल को गोपुरम्स या फिर कल्याण मंडपास के बारे में रेफरेंस दिया जाए तो मेरे को ध्यान हो कि ये Vijayanagara एम्पायर के अंदर ही थे। उसके बाद है अमुक्त मलयाड़ा, जो कि तेलुगु में लिखी गई कृष्णदेवा राय के द्वारा तेलुगु वर्क है अमुक्त मलयाड़ा। और अगर हम संस्कृत की बात करें जो एस से डिनोट हुआ है वो है उषा परिणम एंड जम्बावती। तो उन्होंने टोटल तीन वर्क लिखे हैं, अमुक्त मलयाड़ा जो कि तेलुगु में है और दो संस्कृत वर्क्स हैं उषा परिणम एंड जम्बावती। और उसके साथ साथ कृष्णदेवा राय ने पोर्टुगीज जो गवर्नर था अल्फोंसो डी अल्बुक्यूकी, उसके साथ एक ट्रीटी साइन की थी, वो यहाँ पर लिखा गया है। तो इस तरह से आप अपने शॉर्ट नोट्स को बनाएंगे। आइए इसी तरह से पूरे Vijayanagara Empire को रिवाइज कर लेते हैं। बेसिकली मैं आपको समझाना इतना ही चाहता था। उसके बाद अगर हम बैटल ऑफ तलीकोटा की बात करें तो बहुत फेमस बैटल है। इसके तहत जब Vijayanagara Empire का डिक्लाइन हो जाता है, जो लास्ट रूलर है जो कि अरिवदु डायनेस्टी से बिलोंग करता है, और वो किसके साथ लड़ेगा, he will fight with the Bahmani confederacy. उस टाइम के अंदर Vijayanagara Empire है और बहमनी किंगडम है। जब बहमनी किंगडम का डिमाइस हो जाता है तो उसके आगे चार सक्सेसर स्टेट्स बनते हैं, अहमदनगर, बीजापुर, गोलकोंडा और बिदर। तो ये चीज़ें आपको ध्यान में होनी चाहिए। जैसे यहाँ पर मैंने लिखा बहमनी कन्फेडरेसी, तो मेरे दिमाग में खुद से खुद आ जाना चाहिए कि चार सक्सेसर स्टेट कौन सी हैं, और इन चार सक्सेसर स्टेट्स ने मिला के इकट्ठे होके फिर अरिवदु डायनेस्टी को, बेसिकली Vijayanagara Empire को ख़त्म कर दिया था in the battle of Talikota. तो यहाँ पर हम पूरी हिस्ट्री को कवर कर चुके हैं Vijayanagara Empire की इन पांच लाइनों में। इस तरह के आपके कंसाइज नोट्स होने चाहिए। ये तभी होगा अगर आपकी चीज़ें तीन चार, तीन चार बार रिवाइज होंगी। अगर इनके एडमिनिस्ट्रेशन की बात करें तो छः प्रोविंसेस में इन्होंने अपने पूरे राज्य को बांटा हुआ था। प्रोविंसेस के आगे डिस्ट्रिक्ट हैं, डिस्ट्रिक्ट के आगे सिटीज़ हैं और सिटीज़ के आगे इनके गांव हैं। अगर इनकी लोकल लैंग्वेज की बात करें तो वहाँ पर प्रोविंसेस को कहा जाता था मंडलम, मतलब कि टोटल छः मंडलम है। मंडलम को आगे नाडूस में डिस्ट्रिक्ट्स में डिवाइड किया गया है, डिस्ट्रिक्ट्स को आगे सिटीज़ में जो कि है स्थलास उसमें, और आगे गांव में जो कि है ग्रामास। तो ये हायरार्की है इनकी वर्टिकल डिवीजन की, किस हिसाब से पूरे टेरिटरी को डिवाइड किया गया, इसको ध्यान में रखना। और दो इंपॉर्टेंट ऑफिसर्स हैं। अगर हम मंडलम्स की बात करें तो उसका मेन ऑफिसर, उसका नाम है नायक। सिर्फ आपको इतना ही याद रखना, नायक या फिर पॉलीगर।
और अगर एक इंपॉर्टेंट ऑफिसर की बात करें वो है महानायकाचार्य। अब ये महानायकाचार्य क्या है? He is basically a focal point, एक इंटरमीडिएरी है between the village level and the central level. तो ये चीज़ आप ध्यान में रखना। अब यहाँ पर मैंने इस चीज़ को एक्सप्लेन नहीं किया कि महानायकाचार्य क्या है, क्योंकि मेरे को पता है कि जब भी मैं इस चीज़ को देखूंगा तो मेरे को ध्यान में आ जाएगा कि Vijayanagara Empire के अंदर ये कोई ऑफिसर था जो कि फोकल पॉइंट है between the village level and the central level. उसके बाद है कंसेप्ट ऑफ अमाराम। अब अमाराम क्या है कि एक कंसेप्ट है, जैसे आप जगीरदारी सिस्टम जानते हैं, इक्ता सिस्टम जानते हैं, तो विजयनगर टाइम के दौरान की जो जगीरदारी सिस्टम है उसको अमाराम कहा जाता है। बेसिकली वो लैंड जो ऑफिसर्स को दी जाती थी इन ल्यू ऑफ कैश, कि उसको कैश नहीं, पैसे नहीं दिए जा रहे, उसको उसके बदले एक लैंड दी जा रही है और उस लैंड से वो पैसे अपने निकाल सकता है। अगर हम इनके टैक्सेस की बात करें, दो तरह के टैक्सेस हैं। लैंड टैक्स है which is basically based upon the type of land, की उसकी फर्टिलिटी कितनी है उस हिसाब से वहाँ पर टैक्स लगाया जाता था, which is basically up to one six of the produce. And इसके साथ साथ इंडस्ट्रीज टैक्स भी लेते थे which is private ownership of the workshop, कि जितने भी प्राइवेट ओनर्स थे वर्कशॉप के वो भी इंडस्ट्रीज टैक्स दिया करते थे। इस पेज में से जितने भी आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं वो ऑलमोस्ट सारे सॉल्व हो जाएंगे, चाहे पिछले कितने भी क्वेश्चंस को आप सॉल्व करके देख लीजिए। अगर हम वुमेन की बात करें तो इनके टाइम के अंदर वुमेन की जो स्टेटस है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुका था। हाई पोजीशन यहाँ पर हमने लिखा है और एक बहुत फेमस कोट है न्यूनिस के द्वारा, he writes that women were astrologers, clerks, accountants, guards and wrestlers. इस बार 2021 में ये क्वेश्चन भी आया था कि किस, अगर हम विजयनगरा टाइम की बात करते हैं तो चा, इन चार प्रोफेशंस में से कौन सा प्रोफेशन प्रैक्टिस किया जाता था विजयनगरा के वुमेन के द्वारा। So basically the answer was all of the above. तो इस तरह से आपको वहां पर क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। पर अगर एक साइड पे जो पोजीशन है वुमेन की वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, but on the other side उसी जगह पे विजयनगरा के अंदर ही प्रोस्टिट्यूशन को लीगलाइज कर दिया गया है। देवदासी सिस्टम और जो सती प्रथा सिस्टम है वो भी काफ़ी अपने हाई लेवल पे है। तो इस चीज़ को आप ध्यान में रखिएगा। सोशल लाइफ की बात करते हैं तो child marriage, polygamy and sati they were prevalent and also along with that they practice freedom of religion. Vijayanagara के अंदर आपको ये नहीं करना कि आपके बाप का जो ऑक्यूपेशन है उसके हिसाब से आपका रिलीजन डिटरमाइन होगा, आपकी कास्ट डिटरमाइन होगी। आप अपने काम को बदल सकते हैं, आप अपने रिलीजन को बदल सकते हैं। तो अपने टाइम के हिसाब से Vijayanagara Empire काफ़ी ज़्यादा प्रोग्रेसिव था। अगर इनके फेमस टेम्पल्स की बात करें तो वो है Hazara Rama temple and Vitthal Swami temple. तो कल को आपको ये आ जाए कि इन टेम्पल्स को आपने पाँच छः टेम्पल दे दें अलग अलग टाइम पीरियड से, तो आपने जब अगली बार हज़ारा रामा टेम्पल या फिर वित्थल स्वामी टेम्पल आप देखें तो आपके दिमाग में आ जाना चाहिए कि विजयनगरा टाइम से है, तो उस हिसाब से आप वहाँ पर उसको क्रोनोलॉजी में लगा सकते हैं। देखिए हमारे देश में बहुत ज़्यादा टेम्पल हैं, महाबलीपुरम टेम्पल है, लिंगराजा टेम्पल है, तो जो फेमस फेमस है सिर्फ उसको कर जाइए। ये कभी नहीं होगा कि आपको सिंगल स्टैंड अलोन टेंपल के बारे में पूछ लिया जाए, हमेशा आपको पेयर्स में पूछा जाएगा, एक ही क्वेश्चन के अंदर तीन चार टेम्पल्स दे के पूछा जाएगा। तो अगर आप वहाँ पर एक या दो टेंपल को भी आइडेंटिफाई कर पाएँ तो बहुत आसानी से सही आंसर तक पहुँच जाएंगे। उसके बाद अगर हम ट्रैवलर्स की बात करें तो टोटल चार ट्रैवलर्स जो प्रोमिनेंट हैं वो विजयनगरा टाइम के ऊपर आते हैं। वैसे बहुत सारे हैं, इन चार प्रोमिनेंट की बात करें तो सबसे पहले Niccolo de Conti, Abdur Razzaq, Domingo Paes and Barbosa and उसके बाद न्यूनिस। अब कल को आपको ये क्रोनोलॉजी में लगाना आ जाए तो उसके लिए भी मैंने आपको शायद में इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर दी है कि निकोलो दो कॉन्ती देवराया वन के टाइम पे आया, Abdur Razzaq Devaraya two, then Krishna Devaraya के टाइम पे डोमिंगो पेस एंड बारबोसा, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि Krishna Devaraya as a king सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है विजयनगरा में से। And then during the time of Achyuta Devaraya हमारे पास है न्यूनिस, कि कल को क्रोनोलॉजी में है तो आप इसको लगा सकें। तो यहाँ पर हमने ऑलमोस्ट पूरे विजयनगरा को दो पेजों में कंसाइसली रिवाइज कर लिया। आप पिछले क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करके देख सकते हैं, ज़्यादातर क्वेश्चंस आपके सॉल्व हो जाएंगे। देखिए, कंसाइज या प्रिसाइज नोट्स का मतलब ये नहीं होता कि आपकी दुनिया में हंड्रेड परसेंट कंप्लीशन वो नोट्स आपको दें। बेसिकली इनका मतलब ये होता है कि आपका कॉन्फिडेंस जनरेट करना, आप सत्तर से अस्सी परसेंट चीज़ों को उसे टाइम के अंदर दो या चार मिनट के अंदर रिवाइज कर सकें और आपका कॉन्फिडेंस जनरेट कर सकें। पेपर के अंदर आप सक्सेसफुल तभी होंगे जब आपके पास कॉन्फिडेंस होगा। तो I hope जो मैं आपको आइडिया देना चाहता हूँ कंसाइज नोट्स का वो आप तक पहुँच गया होगा और आप इससे सीखते हुए इससे भी बढ़िया काम आगे करेंगे। तो लास्ट में ये कोट है आपके के, आपके लिए, the man who does not read books has no advantage over the other who can not read books. तो ये बहुत ही सही बात है, बेसिकली आज के टाइम में बहुत वैल्यू रखती है ये बात, क्योंकि आज का जो टाइम है वो सोशल मीडिया का टाइम है, इंस्टाग्राम स्नैपचैट का टाइम है। रील्स देखते देखते हमारे को पता नहीं लगता कि हम कितने घंटे बिता देते हैं। कई बार मैं खुद अमेज्ड होता हूँ जब मैं अपने स्क्रीन टाइमिंग देखता हूँ अपने आईफोन की कि दिन के चार पाँच घंटे कई बार चले जाते हैं। तो उस दिन मेरे को अंदाज़ा होता है कि मैं कितना ज़्यादा टाइम सबकॉन्शियसली या फिर अनकॉन्शियसली वेस्ट कर देता हूँ। वही चीज़ मैं किसी किताब में इन्वेस्ट कर सकता था, कुछ पढ़ने में इन्वेस्ट कर सकता था या कुछ सोचने में इन्वेस्ट कर सकता था। तो सोशल मीडिया से दूर रहिए, दिन में कुछ टाइम बांध के उसको कीजिए। अगर करना भी है आधा घंटा मान लीजिए आपने टाइम बांध लिया कि इस टाइम में मैं सोशल मीडिया को यूज़ करूँगा। आपके टाइम को खा रहा है सोशल मीडिया, आपको पता अभी नहीं लगेगा पर बाद में शायद आप इस चीज़ को रियलाइज़ करेंगे। जो किताबें हैं वो आपका सबसे बढ़िया दोस्त है दुनिया में, जो आपको बहुत आगे लेके जाएंगे, आपकी पर्सनैलिटी को शेप करेंगी, तो उन पे बहुत ज़्यादा इन्वेस्ट कीजिए rather than investing your time on the social media. मैं आशा करता हूँ आपको इस चीज़ की सेंस बन रही होगी। इन केस आपको आज का लेक्चर अच्छा लगा, आपको समझ में आया कि किस तरह से हम नोट्स बना सकते हैं, तो प्लीज़ एक बार कमेंट करके बताइएगा। और ये भी आप कमेंट कर सकते हैं कि ऐसे किसी और टॉपिक के ऊपर मैं आपके लिए वीडियो बनाऊं तो वो भी मैं बहुत खुशी से बनाऊंगा। So this was all for today, thank you so much.